तो Hello friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी setting के बारे में बात करेंगे जिसे इनेबल करने के बाद आप लोग इस अपना अपने फ़ोन का screen off करके YouTube में video चला सकते हैं। YouTube में ही नहीं, M I video, Vigo video, किसी में भी अपना मोबाइल का screen off करके वीडियो चला सकते हैं। तो ज़्यादा समय न गवाते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें setting में जाना पड़ेगा। तो चलिए पहले आप, आप लोगों को मैं YouTube में एक वीडियो चालू करके दिखा देता हूँ। तो चलिए हम अपने YouTube में चलते हैं। यहाँ से हमने अपना YouTube ओपन कर लिया है और अभी आप लोगों को मैं बैकग्राउंड में एक वीडियो चालू करके दिखाऊंगा जिससे कि हमारा वीडियो चलता रहेगा लेकिन हमारा screen off रहेगा। हमारा YouTube ओपन हो गया है। अब हम यहाँ से आप लोगों को एक वीडियो चालू करके दिखाते हैं। चलिए वाला वीडियो चालू करते हैं, आप लोगों को बैकग्राउंड में चालू करके दिखाएंगे अभी। और हमारा ये वीडियो चालू हो रहा है, अभी हमारा वीडियो चालू हो गया। अब यहाँ पर आप लोग यहाँ पर एक राइट साइड कॉर्नर में थोड़ा नीचे देख रहे होंगे एक स्टिक सा है, इस पर हम क्लिक करेंगे।
When I came the first time in Dubai three years ago, I'm like, saw the tower.
तो चलिए इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं नीचे एक ईयर का आइकन है जिसमें लिखा है play video sound with screen off, मतलब screen off करके प्ले वीडियो का साउंड प्ले करें।
This is the dream, you know, it's like it's the highest building in the world. We don't like to scare ourselves, you know, it's not allowed, you know. People think that uh, you base jump because you're crazy, you like to get scared, you like to, but I mean, we like to fly, you know, we, we like to have fun, you know.
तो इस पर हम क्लिक करेंगे, जो यहाँ ईयर का आइकन दिख रहा है इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे।
So if you're scared, if you, yeah, if you scare yourself, there, there is no fun.
देखिए हमारा screen off हो गया है और हमारा वीडियो अब भी चल रहा है। यहाँ पर मैं आवाज़ थोड़ा तेज़ करता हूँ, आप लोगों को वॉइस सुनाई दे रहा होगा। हमारा screen off है लेकिन वीडियो चल रहा है। अभी स्क्रीन मैं ऑन कर दे रहा हूँ और देखिए हमारा YouTube में वीडियो चल रहा है लेकिन हमारा screen off हो गया है। तो इस तरह से setting आप भी कर सकते हैं। तो चलिए आप लोगों को अब बताते हैं वो setting कैसे करते हैं। यहाँ से बैक आ जाते हैं और आप लोगों को setting में ले चलते हैं और बताते हैं कि वो वीडियो वो सॉरी वो setting कैसे करते हैं। तो चलिए setting पर अभी क्लिक करते हैं और यहाँ से आप लोग नीचे स्क्रॉल डाउन करें और यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं स्पेशल फीचर, स्पेशल फीचर, तो इस पर हम क्लिक करेंगे स्पेशल फीचर पर। और यहाँ पर देख रहे हैं video tool box, video tool box यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से देखिए मेरा इनेबल है, मेरा जो वीडियो टूल बॉक्स है यहाँ से इनेबल है। अगर यहाँ से ये डिसेबल रहेगा तो जो YouTube में राइट साइड के कॉर्नर में थोड़ा नीचे स्टिक्स आ रहा था वो नहीं आएगा। तो मैंने यहाँ से इसे इनेबल कर दिया था, वो आएगा। उसी पर क्लिक करके उसी पर क्लिक करेंगे तो ईयर वाला आइकन आएगा जहाँ से आप लोग बैकग्राउंड में वीडियो अपना चला सकते हैं। और दोस्तों एक बात और इम्पोर्टेंट है कि यहाँ जो नीचे आप लोग देख रहे हैं मैनेज वीडियो ऐप्स, यहाँ पर हमें मतलब वीडियो के लिए मतलब बैकग्राउंड में वीडियो चलाने के लिए ऐप मैनेज करना पड़ता है। तो यहाँ से आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना ऐप मैनेज कर सकते हैं कि कौन-कौन से ऐप का वीडियो आप बैकग्राउंड में चलाना चाहते हैं। तो मैंने YouTube सिलेक्ट किया है, व्हाट्सएप सिलेक्ट किया है, पिक्सार्ट किया है, फ़ोटो लॉक ऐप किया है। इसे अब मैं डिसेबल करता हूँ क्योंकि इसमें तो वीडियो उतना ज़रूरी नहीं है बैकग्राउंड में चलाना। हाँ, व्हाट्सएप पे ज़रूरी है, इस पर कर सकते हो। और mi video आप यहाँ से सिलेक्ट करना ज़रूरी है। अगर यहाँ से YouTube डिसेबल रहेगा, मतलब सिलेक्ट नहीं रहेगा, तो वहाँ पे YouTube में वो जो स्टिक्स आइकन आ रहा था वो नहीं आएगा। तो यहाँ से आप लोग इसे इनेबल कर लीजिएगा। और यहाँ से जो शॉर्टकट लोकेशन है आप लोग इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से आप लोग राइट देख रहे हैं, राइट था, राइट है तो इसलिए मेरा यहाँ पे आ रहा था। अगर यहाँ पे लेफ़्ट होगा तो यहाँ पर आएगा। तो यहाँ से आप लोग किस, किसी भी तरह सेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग अपने वीडियो टूल बॉक्स को सेट करके अपना YouTube की वीडियो को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हैं और इस तरह का सेटिंग आप लोग कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो आप लोगों को अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, चैनल को subscribe कर दीजिए और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।